नमस्ते मेरे चैनल पर आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में आपको पोदिना और निम्बू का सरवत बना के दिखाऊंगी जो की एक ही बार में बनाएं और सीजन के पूरे 3-4 महीने बना का ठंड़ ठंड़ा सरवत बना के पियें पोदिना का सरवत बनाने के लिए मैंने अपनी क्यारी में से ताजा ताजा देशी पोदिना तोड़ा है इस पोदिने में बहुत ही अच्छी खुजबू है और तोड़ते समय बहुत ही अच्छी महकारी है तो मैंने यह पोदिना तोड़ लिया है और इसको साफ कर लिया है इ मैं एक कतोरी पोदीनाओ, दो क trouve मिश्री ले लिए हैं, वैसे हम चीनी पाइब हो ले अब माय नै ने न æिए लिए बेंक मिश्री होती हैं, वकलिना Message रखेंगे और महीन सी julie Michry की तासीर खोल्ड़ी होती है, जरूरी नहीं है छानना लेकिन मैंने इसे छान लिया है लोटू हाई गैस पर कड़ाई रखेंगे इसमें हम दोनों कटूरी मिश्री डाल देंगे और पुदीना का रस डालेंगे साथ मैं इसे खोडने देंगे आदे तार की चासनी बनानी है इस तरह से मैं उगली से दिखा रही हूँ आदा ही तार बनाया है अब गैस को बंद कर देंगे जैसे ही गैस बंद कर देंगे तो इसके जहाग भी कम होते जाएंगे एकदम बढ़ियासा कलर सहित पुदीना का रस बनके तयार हो जाएगा इतना गाड़ा करें इसे जैसे मैंने चम्मच पर निसान बना के दिखाया है बस ठंडा होने के बाद एक कांच की सीसी में भरके रखें पुदीना का रस बनके तयार है जब भी हमारा मन करें गर्मी का एहसास हो या पेट में गड़गड हो रही हो सर्वत पेट के डाइजेशन के के लिए बहुत अच्छा रहता है तुरंत बनाए एक ग्लास आव शक्ता अनुसार पुदीना का राष डाले है चाहे तो बरख के तुकड़े भी ढाल सकते हैं वाहित अनुसार काला नमक डालेह अगर चाहों तो भुना हुए जीरह भी ढाल सकते हैं और नीबू का रस डाल यह पुज़ maior आप घर पे ही आराम से बना सकते हो, बस 10-20 मुनट लगती हैं, एक वज़े पूरे गर्मी के सीसे सिजन हो चार-पांच मेहने आप आराम से पी सकते हो, पुदीना का रस बनाना बहुत ही आसान है, एक वार इसे बनाने के लिए ट्राई जरूर करें, अगर आप सभी खो मेरा ये पुदीना का रस बनाने का तरीका पसंदाया हो तो आप लाइक और शेयर कर सकते हैं, बनाने का कोई और तरीका हो, तो कमेंट पेस्ट में लिखें, ने सस्क्राइब नहीं किया है, तो कर लिजिए, नमस्ते